नमस्कार दोस्तो भक्ती की इंद्र में आपका स्वागत है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले देख सकें। दोस्तो भगवान कृष्ण ने महा भारत काल में कलियोग का विस्तार पूर्वग वर्णन किया था। कलियोग में लोग कैसे होंगे, जीवन कैसे वतीत होगा, लोगों का विवहार एक दूसरे के प्रती कैसे होगा, यह सब उस काल में बताया जा चुका था। यहां हम प्रस्तूत करेंगे भगवान कृष्ण द्वारा कलियोग के वारे में बताये गई पांच कड़वी वाते जो आज शत प्रतिशत सच हो रही है। महाभारत में पांचो पांडव के मन में कलियोग के वारे में जानने की जिग्यासा थी। उन्होंने एक बार भगवान कृष्ण से पूछा कि कलियोग में मनुष्य कैसा होगा, लोगों के विचार कैसे होंगे और मोक्ष की प्राप्ती कैसे होगी। यह प्रशन सुनकर भगवान कृष्ण ने पांचो पांडव को वन में जाने के लिए कहा। और यह भी कहा कि जो कुछ भी तुम वहां देखो, मुझे विस्तार में आकर बताना। पांचो भाई वन में जाकर वापस आए। और भगवान कृष्ण को क्या बताते हैं चलिए युदिष्टिन महराज ने एक दो सून वाले हाथी को देखा और वो बहुत ही आशर चकीत हो गए। जब उन्होंने भगवान कृष्ण को इस द्रश्य के वारे में पताया तो भगवान ने उत्तर दिया कि कल्यूग में ऐसे लोग राज करेंगे जो बोलेंगे कुछ और क भीम ने देखा एक गाय को जो अपने बच्चे को इतना चाट रही थी कि बच्चे का रक्त निकलाया भीम यह देखकर दंग रह गया और भगवान कृष्ण से इसका अर्थ पूछा कृष्ण ने बताया कल्यूग का मनुष्ण अपने बच्चों से इतना असक्त होगा कि ऐ यदि किसी का पुत्र साधू बना तो सब उसके दर्शन करेंगे परन्तु यदि स्वयम का पुत्र साधू बन गया तो दुखी हो जाएंगे रोएंगे कि मेरा पुत्र किस रहा पर जा रहा है इसका क्या होगा कल्यूग में लोग बच्चों को मोह माया परिवार में ही यह सरीर मिर्थ्यू की अमानत है और आत्मा प्रमात्मा की अमानत है अर्जुन ने देखा एक पक्षी जिसके पंक पर वेद की रचनाई लिखी हुई थी परंतु वहां एक मनुष्य कमास खा रहा था यह देखकर अर्जुन हैरान हो गए इस पर भगवान ने वताया कि लोग होंगे जिने विद्वान कहा जाएगा किंतून की मन्षा यहीं होगी किसी की जल्दी से मिर्ति हो और उसकी संपत्ति को अपना लिया जाए रक्ति का ओदा चाहे कितना भी बड़ा हो परंतु उसकी दृष्टी दूसरों की संपत्ति पर ही रहेगी ऐसे लोग बहुत होंगे जो दूसरों के धन को चीनने का अतुर होंगे वास्तविक संथ तो कोई और ही होगा नकुल ने देखा कि एक भरी चट्टान परवत से गिरी और बड़े से बड़े व्रक्ष भी उसे नहीं रोग पाए परंतु एक छोटे से पौधे से टकरा कर वह चट्टान वहीं इसका अर्थ बताते हुए श्री कृष्ण कहते हैं कि कलियुग में मनुष्य की बुद्धी श्रिण होगी उसका जीवन पतन होगा उस पतन को धन या सत्ता के व्रक्ष रोकने में सक्षम नहीं होंगे किन्तु हरी नाम रूपी एक छोटे से पौधे से मनुष्य का जीवन पतीत होने से रुख जाएगा हरी कीर्थन से मनुष्य की बुद्धी प्रवल होगी वहीं सहदेव ने वन में अनेकों कुएं देखें जिसमें से केवल बीज का कुआ खाली था जो की सबसे गहरा था कृष्ण ने इसका अर्थ बताया कि कल्युग में धनी व्यक्ति अपने शोक के लिए पुत्री विवाह में उत्सवों में भहतायात से धन खर्च करेगा परंतु यदि किसी भूके को देखेगा तो उसकी सहायता करने में उसको कोई रुचि नहीं होगी इंद्रियों की संतुस्टी मदिरापान मांस ब्रक्षन और व्यासन में धन खर्च किया जा आए गए थे और आज सच भी हो रहे हैं आप आसपास में आप देख सकते हैं हम अपने आगे की वीडियो में और भी चर्चा करते रहेंगे भगवत गीता रामायट तथा महाभारत की अन्य तत्थों को जो आपको बहुत अच्छा लगने वाला है तो वहीं हमारी आज का व वीडियो का नोटिविगेशन आपको मिलते रहें जया शीक विश्मा